नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि बगवान महावली हनुमान जी के श्रबाशी आप शबी बहुत अच्छे होंगे अपने घर में स्वस्त होंगे दोस्तों आप शबी को बता दी कि आने वाले 48 घं आप शुबी के जुनकाल में महावली हनुमान जी लेकर आने वाले हैं, दश बड़ी खुशकवरी, जिनें शुन लेंगे, जिनें जान लेंगे, तो दोस्तों शारा परिवार खुश्यों से मिठाई बांटेंगी, और घर परिवार में एशी खुश्यों की लहर दोड़ने व को दोस्तों आप शिवी को बिता दें, कि आप तो जानते हैं, और घरॉं के सितिय अश्यों में आपके लिए शुल्फ वरभ दोड़ने हुएं। दोसों उन्हें आपको श्वी परकार के दुश्मनों से मुक्ति मिलने वाले हैं जया दोसों, और शंकटों के नीदान महाबली हनुमान जी, आप श्वी के लिए बहुत बड़ी खुश्कबरी लेकर आए हैं जया दोसों, तो दोसों हमारा आप श्वी शे बस यही विटमर न वेदन रहेगा कि आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और दोस्तों शुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्याशे शमी निकाल कर देख लीजिएगा जे दोस्तों जो भी वक्त आज की इस वीडियो को अंत तक देख लेगा और जो भी बात हम बताने वाले ह उने शुन लेगा तो दोस्तों महावली हर्मान जी का अशि मश्रबाद उन शवी के जूरूश बातों का ध्यान रखना भी अगले 48 घंडों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होगा दोस्तों सभी बातें घरों के गोसर परिनमीत आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जिन्हें जान लेंगे तो दोस्तों आप शिवी का जीवन पूरी तरह शंपन हो जाएगा उशे पलतों जो भी महावली हनुमान जी के शच्चे पीर भकते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू केजिएगा और कमेंड बॉक्ष में शच्चे मन शच्चे हिर्दे भावशी जय हनुमान जय शंकर मोजन जरू लिखेगा दोस्तों महावली हनुमान जी का शिम शिर्वाद आप शिवी को प्राप्थ होगा जीवनकाल के शारी कष्ट देरे देरे शिमाप्तो दे जाएंगे जी अदोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरूबात करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत अच्छे ज्यांशी दोसों बगवान श्री किष्ण कहते हैं कि जीवन में क्या करना है या हमें रमायन शिखाती है जीवन में क्या नहीं करना है या हमें महाभार शिखाती है और जीवन को केश्व जीना है या हमें श्रीमत भागवत गीता शिखाती है दोसों शिरिम्यत भागवत गीता में याफी लिखा है कि इश्वर रिंसान से बहुत प्यार करता है और उनकी अंतरात्मा पर बार बार दस्तक देता है उसकी आत्मा को जागरित करने के लिए प्रंतु कोई तक्दिर वाला ही दिल की आवाज को शुन पाता है जिनके भी अच्छे कर्म जिनके भी अच्छे नेत्रुत होते हैं वही भगवान के इश्र नेत्रुत को शमझ पाते हैं भगवान के इश्र अश्पर्ष को शमझ पाते हैं जिया दोसों तो दोसों भगवान श्रीकिशन का या परम ग्यांगर आपको अच्छा लगा हो सबक्राइबी के जीवन काल में महावली हनमान जगेश्र बाशी कौन कौनशी बड़ी और महत्पुन बदला होने वाले हैं कौन कौनशी दस बड़ी खुश्चछ गवरी आपको मिलने वाली हैं शाति कौनसी विश्यस बातों का आपको ध्यान भी रखना होगा दोस्वन निशवी की महत पुन जान कर देंगे तो दोस्वन अंत तक ध्याश दिखीएगा तो आई दोस्वन बात करते हैं पूरे विस्तार से दोस्वन यश में कोई भूमे शमंदी खरित परोफ्त का काम शंपन हो शकता है धर्म कर्म शमंदी कारियों में भी आपकी विसेश से समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त योगदान शमाज में भी आपका मान शम्मान और फिर इज़त परितिष्टा में भी बड ऑपने फिजल कर्जी पर आपको यसमें अंकुष लगाना चाहिए दोस्तों किसे खास प्यक्ति के द्वराही आपको कुछ नाक्षान याश में होशकते हैं तो दोस्तों याश में बैटर होगा ती बारी शमपरकों से आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रिस्थी क वो कुरोध के बजाए शांती पूंत तरिके शें निप्टाएं तो आपके लिए ज्यादा उचित रहेगा और इसको प्राहन दोस्तों यश्म आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि किसी के भी शाथ मिल जुन कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों क्यzet posición न Notre ना चाहते हैं या फ्र नए घर को शिप्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों इन बातों में देरी हो शक्ती है यश्मिय आपको धहरे रखने की आवश्यक्ता होंगी और इसको प्राहन दोस्तों यश्म में आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आपक को केरिया शमंदी किशी शमच्या का समधान भी यश्म मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय भी यश्मे हाशिल करने वाले हैं दोसों परन्तु आलाशुआ फिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय शमय को यश्मे वश्ट ना करें यह आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि दोस्तों यश्म में आप जो है अपनी शमताओं का भरपूर उप्यों करने का शमय होगा तो दोस्तों यश्मे को बिल्कुल ना गवाएं और अपने कारियों के प्रति अपने ध्यान को केंदे रखें दोस्तों अगर किशी वहाँ या भी शम्मत्ति की खरिदने की रिल लने की उजयना बना रहे हैं तो दोस्तों या शमयÓ को असटाइकी दरखें हैं क्योंकि दोस्तों इंब में आपको लाब करतिति नहीं होगी और इसके व्यक्ति के शाथ मद्वेद होने के वज़शे भी कुछ काम में तेरी हो शकती है जेवर्शेली को शुदारने के आवशकता होगी जिसे दोस्तों आपके लिए मन चाहे रिजल्ट पाना आशान होगा परश्कुप्राण दोस्तों यह श्मय आपके लिए जोसे में होगे आप दोस्तों यह श्मय इमोशनल होने के बजाए चतुराईव और विर्यक्षे आपको काम लेना चाहिए दोस्तों विवक्ति से लिया हुआ काम आपके पक्ष में होगा दोस्तों आपको बदा दें कि किसी इस्तिदार से शमदी सुब समचार भी सुनने से आपका मन श्मय बदा दें कि रूपिय पेशे की मामले में भी किशी पर भरशार ना करें आपकी गोई जनायश में गलत हो शकती है इसलिए दोस्तों यह में उस पर पुनर विचार आपको करना चाहिए अत्यदिक गुश्चा आपके लिए श्मय आपके श्वास्त और आपके कार्योंक में हानी का कारण बढ़ शकता है इसलिए दोस्तों यह में आपको धहरी बना कर रखना चाहिए और इसको बना दोस्तों यह में आपको बदा दें कि आपको कई शारी बातों की चिंता का नुभव होगा दोस्तों अधिक विचार करके आपके वल चिंता बढ़ा रहे हैं दोस्त किसी की मद्द लेना यश में आपके लिए आउश्य होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर प्रितिती का हल रुणने की आपको कोशिश करें और यश में आप अच्छी हल भी डून पाएंगे और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए जम पुन कारिश शंपन होच रखता है राज की मामलों में भी के शमन्दी स्थियां आपके पक्ष में रहेंगी शाथी दोस्तों दूसरों के मामले में हस्पेक्ष ना करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए शाथी दोस् दोस्तों आप शमनित सभी बातों में संदुलन बाराय रखने की आपके जो कोशिज होंगी यह सफल होंगी फिर भी दोस्तों विचारों में शकारतमकता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यान तावशकता होंगी फिलाल दोस्तों परिस्तिती कठन नहीं है लेकिन दोस्तो यह उतना आशान भी नहीं है श्मस्याओं की तरफ अधिक ध्यान देकर उनको दूर करने के आपको यश्मे कोशिज करते रहना चाहिए यह आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्राण दोस्तों यश्मे आपकी केरेर को लेकर बात केरेर अर्थात आपके वह विशाय की तो दोस्तों यश्मे जन सब्परकों का दाएरा अधिक विस्तित होगा परंतु अभी भी वह इपारिक गद्युदियों का गंबिटा वफिर बारिकी शेम लेकर करना आपके लिए श्मे जरूरी होगा दोस्तों शिनियर्स लोगों के साथ सम्मन्द खराब नो करें तथा बद शाय में इस्तियां यश्मे बैतर भी रहेंगी कुछ हलकी फुलकी प्रिशानियां तो आएंगी पर दोस्तों समय रहते उनका हल भी निकलेगा नई प्रॉप्टी और नए लोगों से ववायर करते श्मे आपको यश्मे सजीत रहना चाहिए दोस्तों शादे करमचारियों क गतिदियों पर भी यश्मे आपको नजर रखना चाहिए और इसको प्राण दोस्तों यश्मे आपके वईशाय के लिए समय होंगे आपके केरिक लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यश्मे प्रवावशाली वेक्तियों के शाहत अपने शमनों को और अधिक मज करें और इसको प्राइब दोस्तों इसका ध्यान रखें नोगरी में बहुत वाफिर अधिकारी आपके काम से संतुष्ट भी रहेंगे शाथी पदमते के भी योग बन रहे हैं इसलिए दोस्तों इसम्हों के आपको बता दे कि जो इसाथी के शाथ किसी बात को लेकर तकरार भ आपको द्यान रखना चाहिए प्रेंदों दोस्तों आपकी जब भी सूझ बुझ रहेगी तो इसके दोरा आप शबी परिस्तोतियों में विज़ाई भी हासित करेंगे इसलिए दोस्तों इसम्हों में आप अपने वानें पर स्वेम रखें और किसी भी बात को कट्रूरता स ना बोले प्रेंदों में भी आप यह में समय वैर्थ ना करें यह आपके लिए बैतर होंगे और इसके प्राण दोस्तों आपके पारिवरिक जीवन के लिए अचा रहेगा प्रेंदों में गलत फिर्मिया उत्पन हो शकती है इन्हें अपने काम पर हावी नौ होने दें यह आपके लिए बैतर होंगे और इसको प्राण दोस्तों में अगर आपकी स्वास्त देने स्यहत को लेकर बात करें तो दोस्तों इसमें सारीक कमजोरी और जोड़ों में दर्द की शमस्याल आपको परिशान कर सकती है आईरविदिक इलाज आपके लिए बहुत ही उचित रहे चोट आदी लगने की शमहोना भी यह में बन रही है और इसको प्राण दोस्तों में बुरी आतों तो था बुरी स्रंगत से आपको दूरी बना कर रखना चाहिए